सब्सक्राइब का लाल बटन है, बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको अच्छे अच्छे वीडियोस की सूचना मिलती रहे। एक कमेंट्स लेके फिर हम फटाफट एक स्टॉक के बारे में बात करेंगे। मयंक नारंग साहब ने पूछा, I following you the on regularly basis and your comments are very useful for to understand the fundamental and which share are are good for me. I come to know from your detailed comments. Please let me know as for now which stock should I buy for long term 10 years which are at these bottom price, and should I wait for the banking stock like, uh, HDFC, Axis, Kotak Bank, ICICI for purchase and they are on their top prices. Friends, तो मैं पहले यही कहना चाहूँगा कि आपने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि 10 साल के लिए आप लंबे समय के लिए आप निवेश करना चाहते हैं कम से कम, तो 10 वर्षों के लिए देखिए आपको 10 से 15% नीचे जाए या ऊपर जाए आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। दूसरी चीज़, अगर आपको एस आई पी, आपने मेरा वीडियो देखा होगा one lakh, one lakh stock portfolio, तभी आपने इस पर कमेंट किया हुआ है। तो मयंक जी, मैं बिल्कुल आपको ये एडवाइस दूंगा कि अगर आप अच्छे, अच्छी कंपनियों, आ, क्योंकि अच्छा प्राइस देख के नहीं, आप अच्छी कंपनियों को सिलेक्ट करती हैं, भले ही थोड़ा सा 5-10% अगर महंगी मिलती है, लेकिन लंबे समय में आपको मतलब लॉस नहीं करेंगी और आपको अच्छा मुनाफा बना के ही देंगी। रही बात कि इन बैंक्स में या किसी पर्टिकुलर स्टॉक्स में कौन सी कंपनी कितना मुनाफा देगी या कौन सी बेहतर है, तो बेहतर तो हम ये फंडामेंटल देख के उसके पास्ट कई वर्षों के रिटर्न वाइज और उसके फाइनेंशियल वाइज या उसके मैनेजमेंट के हिसाब से हम ज़रूर कह सकते हैं, कंपनियों का सिलेक्शन करते हैं। लेकिन कौन कितना दे देगा या आगे फ्यूचर में किसमें किस कंपनी में क्या चल रहा है ये तो हमें पता नहीं होता। लेकिन जिनका इतिहास बहुत पुराना है, जैसे कि H D F C bank हो गई या अगर एफ एम सी जी की एच यू एल या फिर हम अगर ब्रिटानिया इंडस्ट्री कह लें, तो इन सब कंपनियों में आंख मूंद कर पैसा डाल सकते हैं, कुछ भी हो सकता है मार्केट में। तो अगर आप 10 वर्षों के लिए लंबे समय के लिए निवेश करना चाहते हैं तो आप एच डी एफ सी में भी निवेश, निवेश कर सकते हैं, H D F C bank में भी, आप बंधन बैंक जो अभी नई बैंक है उसमें भी कर सकते हैं, वो भी मुझे अच्छी लगती है। आप आई सी आई सी आई बैंक में भी जा सकते हैं, कोटक में भी जा सकते हैं। तो लंबे समय के लिए इन सब बैंकों में आप अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं, ऐसी मुझे आशा है। और आपने प्राइवेट बैंक ही चूज़ किया, ये अच्छी चीज़ है। और फिर भी मैं पोर्टफोलियो समय समय बनाता रहता हूँ, अगर उनमें से कोई स्टॉक आपको पसंद आता है अपने हिसाब से थोड़ी रिसर्च आप भी कीजिएगा और वो भी स्टॉक पिक कर सकते हैं लंबे समय के लिए। मैंने एक कई कंपनियों के अलग-अलग सेक्टर के अलग-अलग स्टॉक्स को मेंशन किया हुआ है पोर्टफोलियो में, और समय-समय पे अपने चैनल पे अलग-अलग वीडियोज़ भी बनाता रहता हूँ। बहुत सारे वीडियोज़ अगर आप देखना चाहें, चाहे बैटरी सेक्टर में जाएँ, चाहे टायर सेक्टर्स में जाएँ, चाहे आप किसी भी सेक्टर्स में आप लेना चाहते हैं, चाहे बैंकिंग सेक्टर्स में ही, तो ज़रूर आप वीडियो देख देख के आपको लगे, क्योंकि मैं बताता हूँ उनमें कि लंबे समय के लिए ही अच्छी कंपनियों को बताता हूँ। जो बुरी होती है उनमें बोल भी देता हूँ कि नहीं, इससे दूर रहिए, इनके फंडामेंटल अच्छे नहीं, इनका मैनेजमेंट अच्छा नहीं है। जैसे अभी येस बैंक में मैनेजमेंट को लेकर बहुत बड़ी प्रॉब्लम चल रही है, अभी उसके मुझे लगता है 1-2 क्वार्टर के रिजल्ट्स भी बहुत अच्छे आने नहीं है। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि आने वाले समय में मैनेजमेंट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी कुछ समय में, तो आप लंबे समय के लिए सोच के अभी बहुत नीचे बॉटम पे है तो आप उसमें भी एस आई पी कर सकते हैं। मेरा कहना यही है कि और भी नीचे जाए तो और ख़रीदार, हर गिरावट पे आप ख़रीदारी करिए अगर लंबे समय के निवेशक हैं। कभी लमसम अमाउंट पूरा मत डालिए आप पैसा। होता क्या है कि अगर आपका मकसद है कि मैं चलो पाँच लाख मुझे share market में इन्वेस्ट करना है तो आप पाँच लाख के सारे शेयर्स खरीद लिए कुछ स्टॉक्स के, वो ठीक नहीं रहेगा। अपॉर्चुनिटी मिलेगी मार्केट में हमेशा, क्योंकि अभी जिस प्रकार से नई गवर्नमेंट फॉर्म हुई है, जिस प्रकार से वर्ल्ड वॉर वो बिजनेस ट्रेड चल रहा है, चाहे आप अमेरिका ईरान को ले लें, चाइना को ले लें, चाइना अमेरिका को ले लें, तो इन सब में थोड़ा सा उथल पुथल इन कंपनियों में, ट्रेडिंग कंपनियों में बहुत बड़े फ़र्क पड़ता है। आयात निर्यात पे वर्ल्ड वाइड सब कंपनियां डिपेंडेंट होती हैं। तो इस तरीके से आपको हमेशा उतार चढ़ाव मिलता रहेगा, तो कभी पूरा पैसा ना लगाएं और थोड़ा थोड़ा करके लंबे समय के लिए सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान कीजिए। मैंने ये वीडियो में भी मेंशन किया हुआ है लाइक स्टॉक पोर्टफोलियो में। आइए आगे आज बढ़ते हैं। आज जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे उसका नाम है Apollo tyres. तो Apollo tyres में पहले मैं तीन चीज़ें यहाँ पे बात करना चाहूँगा कि एक तो चार कंपनियों का हमने थोड़ा सा कंपैरिजन लिया है कि 2012 यानी 2016 मार्च 2011 से हमने चार कंपनियों के रिटर्न वाइज थोड़ा सा यहाँ पे देख रहे हैं 2019 तक की। अभी फ़िलहाल इन कंपनियों में एक Apollo tyres हो गई, एक जेके टायर्स हो गई, एक ceat हो गई और एक बालकृष्णा इंडस्ट्री भी दिग्गज कंपनी हो गई। तो इनमें से किसने बेहतरीन प्रदर्शन, हमें तो अल्टीमेटली मतलब रिटर्न है ना। देखिए डिविडेंड भी देती हैं, कुछ कंपनियां बोनस भी देती हैं, तो साथ-साथ हमें अगर रिटर्न भी मिलता है, हमारा जो प्राइस है वो कई गुना हो जाता है। तो उस लिहाज से अगर हम देखें तो Apollo tyre में अगर हम यहाँ आते हैं तो पिछले सात सालों में, सात आठ सालों में सबसे ज़्यादा जो प्रदर्शन बेहतरीन रहा है वो रहा है बालकृष्णा इंडस्ट्री का। अभी भी वो ग्यारह, साढ़े ग्यारह सौ परसेंट के आसपास का रिटर्न है। ceat में करीब साढ़े आठ सौ परसेंट के आसपास का रिटर्न, जेके टायर्स में साढ़े तीन सौ के आसपास का रिटर्न, लेकिन Apollo tyres में इन छः सात सालों में दो सौ साठ परसेंट का अभी रिटर्न वर्तमान स्थिति में दिखाई दे रहा है। तो सबसे बेहतरीन प्रदर्शन Balkrishna industry, BK tyres, CEAT, JK tyres and Apollo tyres. Apollo tyres क्यों पीछे रहा, इसमें ऐसा इतना रिटर्न क्यों नहीं मिला, अपने हाई से काफ़ी नीचे आ गया, या फिर इनका कुछ मैनेजमेंट को लेके भी एक साल पहले इशू हुआ था, या फिर हो सकता है कि क्रूड ऑयल पे सारी कंपनियां डिपेंडेंट होती हैं, या फिर एंटी डंपिंग ड्यूटी चाइना से जो माल इनका आयात होता है उसमें भी लग जाती हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं कि इन कंपनियों पे प्रभाव पड़ता है। तो एक बेहतरीन कंपनी है Apollo tyres की। आइए उसके कुछ फंडामेंटल्स हम देख लेते हैं, थोड़ा सा हम जान लेते हैं ओवरव्यू, ओवरव्यू क्या करती है तो जिस और कितने देशों में इसका व्यापार। Apollo Tyres Limited came into inception in 1972 and has since been a trusted name in the business of manufacturing. चलिए हम इसको स्किप करते हैं। We cater to over hundred countries across the globe, मतलब इनका सौ से ज़्यादा देशों में इनकी सर्विसेज उपलब्ध हैं। The company markets its products under our two global brands Apollo and Rest, uh, Vredestein. These products are available in countries across the globe through a vast network of branded, exclusive and multi-product outlets. Apollo Tyres has multiple manufacturing units in India, the Netherlands and Hungary. तो इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्रीज़ हैं, प्लांट्स हैं, वो इंडिया में भी हैं और नीदरलैंड में भी, हंगरी में भी है। At the end of the financial year 2018 the company clocked a turnover of around 2.28 billion backed by a global workforce of approximately 16,000 employees. Okay. As of March 31st, 2018, the company traded in the India and the Bombay Stock Exchange and National Stock Exchange with 59.68% of shares held by the public. Okay, that's great. Delivery इनकी जो है पब्लिक ने जो है काफ़ी अच्छी उठा रखी थी उस समय। Government entities, banks and financial institutions, काफ़ी लोगों ने इन पर भरोसा जताया कि इनके काफ़ी शेयर्स बाइंग किए, तो वो बता रहे हैं अपनी उपलब्धि। निसंदेह एक बेहतरीन कंपनी है और रिटर्न भी नॉट बैड, क्योंकि कुछ कंपनियां तो लेके पैसा आपका डूबी जाती हैं, तो उनमें से कंपनी नहीं बेहतरीन है। मुझे ऐसा लगता है कि Apollo Tyres आने वाले समय में एक मल्टी बैगर हो सकता है। अभी इनका व्यापार टोटली डिपेंडेंट है कि जैसे कि आ, आगे मार्केट बढ़ने वाला है, बहुत सारी कंपनीज जो है अब इलेक्ट्रिक होने जा रहे हैं इंडिया में। गवर्नमेंट ने बहुत ज़बरदस्त बोल दिया, नीति आयोग ने सारी कंपनियों को निर्देश दिया कि भाई इस चीज़ के लिए आप तैयार रहिए कि हमें 2025 तक बाइक को जो है इलेक्ट्रिक कर देना है और फ्यूल से नहीं चलेंगी, और बाकी जो गाड़ियाँ फोर व्हीलर्स हैं उनको 2030 तक का टारगेट दिया गया है कि भाई इनको टोटली हमें इंडिया से ख़त्म ही कर देना है, वो सॉरी इलेक्ट्रिक कार्स को मार्केट में ले आना है और या तो कन्वर्ट करना है या जैसा भी है। तो अगर नया प्रोडक्शन होगा तो ऑब्वियसली टायर की ज़बरदस्त डिमांड हमेशा बनी रहेगी, चाहे वो इलेक्ट्रिक कार्स हों चाहे वो फ्यूल से चलने वाली हो नॉर्मल, तो ये बेहतरीन है। टायर की सारी कंपनियां अच्छा प्रदर्शन करेगी, उनमें से देखना पड़ेगा कि इनके फंडामेंटल्स अच्छे रहेंगे आने वाले समय में भी। तो आज का भाव देख लेते हैं आइए, और फिर फाइनेंशियल देखेंगे हम। एक गुड क्वालिटी कंपनी है, संदेश सेल्स ग्रोथ है इसकी 5.51% की, EBIT growth है 4 पॉइंट, अच्छा यहाँ पे नेगेटिव है, ओके राइट ओके। हम देखते हैं नेट डेट टू इक्विटी खैर 0.23 मतलब एक से नीचे ही है। डिविडेंड पे रेशियो है काफ़ी ज़बरदस्त है 23.71। हम देखेंगे आगे कितना डिविडेंड पे किया है लास्ट टाइम। गिरवी शेयर से यहाँ पे थोड़ा सा 15.06%, ये थोड़ा सा एक अच्छी बात नहीं है खैर। और हाँ, हम आ चुके हैं दिसंबर 18 से मार्च 19 के क्वार्टरली जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट से वहाँ पे देख रहे हैं कि जो इनकी नेट सेल्स थी चार हज़ार छः सौ पचपन करोड़ की दिसंबर अठारह में, वो मार्च उन्नीस में हो गई चार हज़ार एक सौ छिहत्तर करोड़ के आसपास की, जो कि ten point two nine percent की डाउन साइड है। और नेट प्रॉफिट में भी अगर हम देखें तो जहां दिसंबर अठारह में थी सब कुछ लेने देने के बाद 197 करोड़ के आसपास की, वहीं 84 के रह गई, जो कि 57% के आसपास की डाउन साइड है। और मार्जिन में भी यहाँ पे एक दशमलव दो चार परसेंट की डाउन साइड है। तो इस तरीके से क्वार्टरली रिजल्ट्स भी अच्छे नहीं, लेकिन अगर हम एनुअल देखते हैं मार्च अठारह से मार्च उन्नीस में कंपेयर करते हैं तो जहां मार्च अठारह में थी थर्टी नाइन एट टू करोड़ की, वही हो गई मार्च उन्नीस में चार हज़ार एक सौ छिहत्तर करोड़ की, जो कि four point eight seven percent की अपसाइड है। That's very good. And net profit में यहाँ पे बहुत ज़्यादा डाउन साइड है, जहाँ मार्च अठारह में थी ढाई सौ करोड़ के आसपास की, वहीं चौरासी करोड़ की रह गई मार्च उन्नीस में, जो कि sixty six point four two percent की डाउन साइड है। और मार्जिन में भी यहाँ two point eight nine percent की डाउन साइड दिखा रहा है। इस तरीके से इनके क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स और year on year net profit में बहुत डाउन साइड है। तो बेहत इस वजह से प्राइस काफ़ी नीचे भी गया है और प्रमोटर्स के पास फोर्टी परसेंट के आसपास की होल्डिंग, जिसमें से इन्होंने पंद्रह परसेंट के आसपास यहाँ पे प्लेज किए हुए हैं, गिरवी रखे हुए हैं। और mutual funds की एक सौ बारह स्कीम ज़बरदस्त है और वन नाइन्टी फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं जिनकी होल्डिंग करीब 19.35% के आसपास और इंडिविजुअल सिर्फ रह गए हैं 6.74% के आसपास। और इन्होंने तीन रुपये पर शेयर के हिसाब से पिछले साल डिविडेंड पे किया था और इस साल भी पे करेंगे, एक टाइम होगा इनका। टायर्स की कंपनी है, 1972 से काम कर रही है। और अगर हम आज का प्राइस देखते हैं, आज है 28 जून 2019, मार्केट आज क्लोज़ हो चुकी है। दो सौ रुपये के भाव पे ये ट्रेड किया इसने लास्ट क्लोजिंग प्राइस। और इसकी जो मार्केट कैप है वो भी देख लेते हैं। हाँ, मार्केट कैपिटल है इसकी ग्यारह हज़ार छः सौ अट्ठारह करोड़ की रह गई है और पी है थर्टीन पॉइंट सेवन नाइन की, इंडस्ट्री पी जबकि थर्टी वन पॉइंट नाइन थ्री की है और रिटर्न ऑन इक्विटी eight point three nine की है। बाकी हमने रिजल्ट्स देखे लिए हैं। तो फ्रेंड मैं यही कहना चाहूँगा कि अपोलो टायर्स में जिसको टायर कम, जिनको टायर सेक्टर में रुचि हो इन्वेस्ट करने के लिए, तो वो चाहें तो इसको कंसीडर कर सकते हैं लंबे समय के लिए। लेकिन, लेकिन अभी मुझे ऐसा लगता है कि अभी कुछ जो क्वार्टर फर्स्ट के रिजल्ट्स आने वाले हैं फाइनेंशियल 2020 के, वो थोड़ा सा वेट कर लिया जाए, कैसे आने वाले समय में ये कंपनियां परफॉर्म करती हैं। क्रूड ऑयल पे भी निर्भरता है, इनका जो रसायन होता है जिससे मिल के बनाते हैं रबड़ वगैरह, तो उसी के बाद डिसीज़न लेना ठीक होगा। फ़िलहाल अभी हम इस पर वेट कर सकते हैं कि अगर हमें और डाउन साइड मिलता है तो हम और कुछ बाइंग भी कर सकते हैं। फिर भी दोस्तों एक बार डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर ज़रूर मशवरा करें कोई भी स्टॉक खरीदने या बेचने से पहले। Thank you for watching this video.